Hello friends, welcome to our channel. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कल जो Twitter Campaign हम लोग चलाए थे वो कैसा रहा और वो क्या सक्सेस नहीं हुआ। बहुत सारे का कमेंट आ रहा था कि सर Twitter Campaign सक्सेस नहीं रहा। और जो है दो अपडेट है, एक है आरआरबी भुवनेश्वर से और RRB Chandigarh से है, जो एक रिप्लाई आया है रिगार्डिंग Group-D का Exam date का और ntpc CBT-1 का जो रिजल्ट है उसका और CBT-2 का एग्जाम कब होगा, इसी के ऊपर अपडेट है। आरआरबी है कहाँ से आया है, भुवनेश्वर से आया है पहला अपडेट, और दूसरा है RRB Chandigarh से है। ये कॉल रिकॉर्डिंग है, बोर्ड के द्वारा वहाँ पे बात किया गया है, आप ही लोग के द्वारा बात किया गया है, आप ही बताए हैं, स्टूडेंट के द्वारा ये कॉल रिकॉर्डिंग है, स्टूडेंट बात की है वो हमको बताए हैं। देखिए क्या है, पहला है कि कल का Twitter Campaign कैसा रहा। बहुत सारे का जो है कहना है कि ये सक्सेस नहीं रहा, ऐसा नहीं डायरेक्टली बोल सकते हैं। ज़्यादातर ये क्या है, हम लोग कल दो Twitter Campaign चला थे। पहला क्या था, पहला था कि hashtag RRC Group-D exam date, उसके बाद था हैशटैग बेरोजगार दिवस, जिसमें से है अधिकतर जो है बेरोजगार दिवस वाला जो है ये जो है ये काफ़ी सक्सेस हुआ है। ये ट्रेंडिंग नंबर दो है, नंबर टू पे था, जिसमें हम लोग देखे थे कि दोपहर तक के करीब में ये तीन पे था, लेकिन बाद में ये नंबर टू पे आ गया। और जो है RRC Group-D exam date का रिलेटेड जो है ये जो है ये बिल्कुल ही कहीं पे दिखाई ही नहीं दे रहा था कि क्या चल रहा है। मेनली क्या हो सकता है, इसका नहीं दिखाई होने का कारण है कि कल काफ़ी रहा जो हम लोग बोल सकते हैं बेरोजगार दिवस रहा, अनएम्प्लॉयमेंट डे रहा, मोदी रोजगार डे दो ऐसे करके था, इस टाइप का बहुत सारा था। इसकी वजह से भी हो सकता है कि RRC Group-D exam date नहीं रहा। देखिए अब यहाँ से क्या है, ज़्यादातर कुछ आशा Twitter Campaign से दिखाई नहीं दे रहा है। इस वीडियो में हम लोग लास्ट में एक और बात करेंगे कि अब आगे क्या करने वाले हैं, आगे के लिए क्या सोच रहे हैं। हम बात किए हैं, उमंग सर से भी बात किए हैं और भी एक यूट्यूबर है उनसे बात किए हैं, कुछ टीचर्स से बात किए हैं, आगे का क्या स्टेप है, आगे क्या सोचना है railway Group-D exam date के लिए। क्योंकि जब तेरह तारीख को आरआरसी पटना गए थे वहाँ से भी कोई खास रिप्लाई नहीं आया। उसके बाद अभी जो है Twitter Campaign से भी उतना कोई खास नहीं लग रहा है कि क्या Group-D का Exam date का ऊपर में क्या है। थोड़ा सा सक्सेस इसलिए बोल सकते हैं क्योंकि बेरोजगार दिवस जो है वो काफ़ी सक्सेस रहा है, वो ट्विटर पे पूरा ट्रेंडिंग किया है, दो नंबर पे था, 1.5 मिलियन के करीब में वहाँ पे काफ़ी ट्वीट हुआ है। दूसरा अपडेट क्या है, रेलवे Group-D का Exam date और ntpc का। देखिए ntpc CBT-1 का जब कॉल रिकॉर्डिंग है, यहाँ से बात हुआ था RRB Bhubaneswar board से, तो वहाँ पे क्या बोला गया है, ntpc CBT-1 का जो रिजल्ट है वो बहुत जल्द आने वाला है। और जब पूछा गया कि CBT-2 का ntpc CBT-2 का जो है उसका Exam date के बारे में पूछा गया, तो CBT-2 का बोला गया कि अभी तक कोई भी डेट फिक्स नहीं है। मैं रिपीट कर देना हूँ, CBT-1 का रिजल्ट बहुत जल्दी आएगा और CBT-2 का अभी तक कोई भी डेट फिक्स नहीं है। आरआरबी यहाँ से बोला गया है आपका भुवनेश्वर से और चंडीगढ़ से भी सेम रिप्लाई आया है। Group-D का Exam date क्या आया है, Group-D का भी स्टूडेंट के द्वारा पूछा गया बोर्ड से कि सर Group-D का Exam date कोई टेंटेटिव बता दीजिए कि कब तक हो सकता है। इसका प्रति क्या रिप्लाई आया, आया है कि अभी तक जो है, जो इसका जो मेन हेड है सेंट्रल बोर्ड दिल्ली से, अभी तक ऐसा कोई भी अपडेट उनके पास नहीं आया है कि आगे कब एग्जाम होगा, ऐसा कोई भी अपडेट नहीं आएगा। स्टूडेंट के द्वारा रिक्वेस्ट भी किया गया कि सर आप एक कम से कम टेंटेटिव मंथ तो बता सकते हैं कि कब होगा, दो महीना बाद या तीन महीना बाद कब होगा। तो बस उनके द्वारा बस यही बोला गया है कि देखिए जब भी आपका एग्जाम होगा उसका आपका आपका एक महीना से लेके 45 दिन के अंदर में बोला गया है, आपको पहले इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, उसके लिए आप चिंता मत कीजिए। यहाँ पे बोला जा रहा है बोर्ड से कि टेंटेटिव बता दीजिए, तो वो बोल रहे हैं कि आप विजिट साइट करते रहिए। कब तक एक स्टूडेंट इतना विजिट साइट करते रहेंगे? और उनके द्वारा कहा गया कि हर 10 से 15 दिन में आप क्या कीजिए कि ऑफिशियल जो है वेबसाइट है बोर्ड का, आप उसको विजिट साइट करते रहिए। अब बताइए इसी तरीका से कब तक चलेगा? इसके प्रति क्या हम लोग सोचे हैं, आगे का कुछ सोच रहे हैं कि हम लोग आरआरसी पटना भी गए, Twitter Campaign भी चलाए, कितने बार चला दिए, कुछ ऐसा कुछ सक्सेस नहीं लग रहा है कि Twitter Campaign से भी। अब हम लोग सोच रहे हैं कि आगे का नहीं होगा तो दिल्ली के लिए, दिल्ली बोर्ड के लिए वहाँ पे जाना पड़ेगा, बात करना पड़ेगा कि क्या है, कब तक हो सकता है, क्योंकि वही एक लास्ट ऑप्शन बचा है। कहाँ पे? दिल्ली बोर्ड में। क्योंकि बोर्ड के द्वारा भी यही कहा जा रहा है कि जो भी डिसीजन होगा वो दिल्ली बोर्ड के द्वारा ही वहाँ से जो पहले डिसीजन आएगा उसके बाद हम लोग ही कुछ नोटिस करेंगे, क्योंकि ये है सेंट्रल एम्प्लॉयमेंट नोटिस जो है सेंट्रल का जो भी आता है दिल्ली बोर्ड से ही आता है। उसके बाद सब बोर्ड में वहाँ पे नोटिस को फॉरवर्ड किया जाता है और बोर्ड क्या है, हर एक बोर्ड अपने अपने वेबसाइट पर उसको अपडेट कर देते हैं। तो अब लास्ट ऑप्शन यही बच रहा है। पहले हम लोग सोचे थे कि भोपाल जाएंगे, पर अब भोपाल से भी यही रिप्लाई आ रहा है, तो वहाँ पे भी जाने से कुछ ऐसा लग नहीं रहा है। अगर लगे तो फिर देखते हैं भोपाल जाएंगे, वरना मैक्सिमम चांस है कि अब दिल्ली ही जाना पड़ेगा। कुछ दिन का वेट कर लेते हैं कि क्या अपडेट आता है ये सब प्रोसेस के बाद। थोड़ा सा तो उनको भी गया होगा कि हाँ ट्विटर में ऐसा चल रहा है, ये चल रहा है, वो चल रहा है, इस पर कुछ असर आएगा। देखते हैं आगे क्या है। मैं आपके साथ हमेशा अवेलेबल हूँ और जितने भी टीचर्स हैं, बहुत लोग साथ दिए Twitter Campaign में, उन सभी का भी बहुत बहुत धन्यवाद स्टूडेंट की तरफ से और हमारे भी तरफ से। और देखते हैं उमंग सर से भी अभी जस्ट थोड़ी देर पहले <coughs> सॉरी उमंग सर से भी जस्ट थोड़ी देर पहले बात हुआ था, तो उनसे भी बात हुआ, तो उनके द्वारा भी कहा गया कि सर अब लास्ट ऑप्शन देखते हैं, यही बचा है कि अब दिल्ली चला जाएगा, क्योंकि जो भी होगा स्टूडेंट के लिए करेंगे। हम लोग का कोई पॉलिटिक्स से या राजनीति से ऐसा लेना देना नहीं है। हम लोग का क्या है कि स्टूडेंट से है, स्टूडेंट के हित में जो भी होगा स्टूडेंट के लिए अपडेट करेंगे। और एक अपडेट है कि बिहार एसएससी का है कुछ रिगार्डिंग कुछ तेईस तारीख को कुछ चलने वाला है, तो कुछ स्टूडेंट का कॉल आया था कि सर आप उसको भी अपने वीडियो में दिखाइए, अपलोड कीजिए, तो हो सके तो हम उसको भी तेईस तारीख को उसका भी अपडेट देंगे कि बिहार एसएससी का हो सके तो उस दिन में कुछ स्ट्राइक या प्रोटेस्ट है, देखते हैं वो जै भी जिस भी जैसा भी होगा।
स्टूडेंट का जो भी रहेगा मेरा चैनल पे आपको स्टूडेंट रिलेटेड ही आएगा, कोई राजनीति, किसी भी राजनीति पार्टी से हमको कुछ भी लेना देना नहीं है, किसी से भी नहीं है। स्टूडेंट का हित में जितना होगा हम उतना करेंगे, बस स्टूडेंट से ही रहेंगे, स्टूडेंट से ही जुड़े रहेंगे। जो भी अपडेट होगा देंगे, रेलवे का अपडेट देंगे, उसके बाद गवर्नमेंट गवर्नमेंट जॉब का भी अपडेट दे देंगे। और मैं कोई एक मैं एक और रिपीट कर रहा हूँ, बार बार रिपीट करना पड़ता है क्योंकि बहुत कोई को लगता है कि मैं क्या हूँ, रिपोर्टर हूँ। मैं रिपोर्टर नहीं हूँ। जब स्टूडेंट के द्वारा बोला जाता है कि सर आप इसको वीडियो बनाइए, आप अपने द्वारा इस चीज़ को, मुहिम को आगे बढ़ाइए, तो मैं वीडियो बनाता हूँ। मैं एक टीचर हूँ, मैं पटना बिहार से हूँ, ठीक है। तो मेरा सपोर्ट आपके साथ हमेशा रहेगा, आगे भी रहेगा। आगे का जो प्रोसेस होगा मैं अपडेट देते रहूँगा, और हो सके तो अगर हम लोग को दिल्ली चलना पड़ेगा, हम लोग दिल्ली चलेंगे। आप लोग भी सपोर्ट बनाए रखिए, अपने इस वीडियो को हो सके जितना हो सके शेयर करें, और मैं तो आपके साथ हमेशा अवेलेबल हूँ। चलते हैं, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। धन्यवाद।